सोशल वीडिया के बारे में आप सबसे भी एक अपील है कि थोड़ा देख ले मतलब जो आया उसको आगे नहीं करना चाहिए की केंपेणिंग के दौरान प्लीज डॉन्ट ट्राइट टॉ क्रॉस टी रेड लाइन चूट के बजार में रॉनक तो बहुत है गोया बुलबुले जैसी तुरंती फट जाती है पकल भी लोगे तो क्या हसल होगा सिवाए धोके के अधूरी हसनतों का इलजाम हर बार हम पे ल कॉल मित वर्सिस रियालिटी दिस गॉइंग तो विलाइव वरी सून मींस यह मित फैलाया जा रहा है यह उसकी रियालिटी है हम अपनी तरफ से आगे बढ़के आपको एजुकेट करेंगे कि यह उसकी रियालिटी है और और सोशल मीडिया के बारे में आप सबसे भी एक अ लाइने लिखी थी जो आपको बताना चाहता हूं जूट के बजार में रौनक तो बहुत है गोया बुल-बुले जैसी तुरंती फट जाती है पकल भी लोगे तो क्या हसल होगा सिवाए धोके के तो उसको थोड़ा रोक के देखें समझ लें आगे बढ़ाने लायक है कि नह कुछ तो फिर रात को मैंने कुछ लिखा अपने हाथ से वो फिर आपको सनाता हो अधूरी हसनतों का इल्जाम अधूरी हसनतों का इल्जाम हर बार हम पर लगाना ठीक नहीं ये इवियम कह रही है मैं नहीं कह रहा हूं अधूरी हसनतों का इल्जाम हर बार हम पर लगाना ठ और और बाद में गोया जब परिणाम आता है तो उस पर कायम भी नहीं रहते आपी के पक्ष में रिजल्ट आ जाता है ये क्या बात है भाई कितने दिन EVM's are 100% safe 100% sure we know now in last two years again we have done large number of improvements our request is key campaigning के दौरान please don't try to cross the red line ये वैसे भी इसलिए जरूरी है that in this digital world जो भी एक बार मुंसे निकलता है उसका record तो 100 साल तक के लिए पैदा हो गया वो बार बार चलता रहता है so please avoid creating digital memory of bad words which are coming from your mouth please be civilized during the election this is what is our advice और एक बार जब लड़ा होता है तो प्रेम का धागा तूट जाता है और जब प्रेम का धागा तूट किया तो बड़ी मिश्किल होती है रहीम ने कहा था रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चिटकाए तोटे से फिर ना मिले मिले गांट पर जाए तो क्यों ऐसी गांट बांदनी है थोड़ा प्यार महबबस से campaigning करें शोर शराब कम हो मैं appeal to the political parties again we are very committed for ethical political discourse I would like parties to again appeal that please maintain in dokorum in campaigning and refrain from abuses and personal attacks राजनीतिक दलों को बहुत personal attacks से बचना चाहिए फिर मुझे बदर साफ का एक शेर याद आता है दुश्मनी दुश्मनी जम कर करो लेकिन ये गुंजाईश रहे जब कभी हम दोस्त हो जाएं तो शर्मिंदा ना हो और और वैसे भी आजकल जल्दी जल्दी दोस्त बनना और जल्दी जल्दी दुश्मन बनने की प्रकिरिया थोड़ी जादे चल रही है तो तो पार्टीज कम से कम ऐसा न गंदा बोलें कि वो एक दुसरे के दुश्मन बन जाए